सो ड्रामे की शुरुआत में हम अपनी फीमेल लीड को देखते हैं, जो कि बहुत ही रिच फैमिली से बिलोंग करती है। एक तरफ़ हम हमारे मेल लीड को देखते हैं, जो कि इस जगह अपने न्यू फ़िश सोप का एडवर्टाइजमेंट करने में बिज़ी होता है, लेकिन तभी एक बंदे के हाथ से बाउल छूट जाता है, लेकिन तभी हमारा हीरो इस बाउल को कैच कर लेता है, लेकिन किस्मत खराब होने की वजह से सूप का ढक्कन खुलता है और इस सुंदरी के ऊपर सारा सूप गिर जाता है। इस वजह से इसके दिमाग में आग लग जाती है और ये कहती है कि मेरे इतने महँगे कपड़े तुम लोगों की वजह से खराब हो गए हैं, अब इसका कंपनसेशन कौन देगा? ऐसा कहकर वो यहाँ पर उधम मचाने लग जाती है। बंदा उससे कहता है कि मैम जो भी कंपनसेशन है मैं उसे पे कर दूँगा, लेकिन ये उल्टा जवाब देते हुए कहती है कि तुम्हारी इतनी औकात भी है क्या इतने महँगे कपड़े खरीदने की? और वो फिर से यहाँ पर सारी चीजों को नुकसान पहुँचाने लगती है। वो उसे गोद में उठाता है और ले जाकर सिक्योरिटी गार्ड के हवाले कर देता है और फिर सोचने लगता है कि इतनी बदतमीज लड़की मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी में कहीं नहीं देखी। दूसरी तरफ़ हम लिन यानी कि हमारी फीमेल लीड, हम यहाँ पर लिन के एक्स बॉयफ्रेंड के घर पर पार्टी का सीन देखते हैं। उसकी असिस्टेंट आकर उसे बताती है कि आपकी डेट का फ्रेंड भाई आपसे मिलने के लिए आया है, लेकिन इस बंदे का दिल तो बिल्कुल भी नहीं था उससे मिलने का, इसलिए वो उसे बाहर वेट करने को कह देता है। एक तरफ़ लिन भी पार्टी में आ चुकी थी और ये आज पक्का इरादा बनाकर आई थी अपने एक्स बॉयफ्रेंड से पैचअप करने का। अब लिन को केट मैसेज करती है, केट इसकी फ्रेंड है, वो कहती है कि पोप तुमसे मिलने के लिए आ रहा है तो आगे का काम तुम खुद ही कर लेना। और अभी आँखें बंद करके रोने लगती है और जो पीछे से आता है उसे गले लगा कर कहती है, हक करने के साथ साथ किस भी करने वाली होती है। कहती है कि अगर मुझसे कोई गलती हुई है तो प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो। लेकिन फिर वो देखती है कि यह तो पाई है और उसे देखकर ये हैरान हो जाती है। उसे कि तुम इधर क्या कर रहे हो, ज़रूर तुम मुझे फॉलो कर रहे होगे। वो यहाँ पर उसे बहुत सारी बातें सुनाती है। वो कहता है मेरी बात तो सुनो, लेकिन ये कहती है अपना मुँह बंद रखो, तुम बहुत ही चीप किस्म के इंसान हो, भला तुम मुझे पीछा करते हुए यहाँ कैसे आ सकते हो। उसके ऊपर बहुत गुस्सा करी है और यहाँ से चली जाती है। अब घर आकर ये अपनी मोम के न्यू बॉयफ्रेंड नेट को देखती है। ये बंदा तो आज से ही इसके घर में शिफ्ट हो चुका था और ऐसा देखकर ये बहुत हैरान होती है। इनकी मोम इस वक्त यहाँ पर नहीं थी तो यह बंदा इस बात का फ़ायदा उठाता है और ये ठरकी इंसान इसके साथ ज़बरदस्ती करने की कोशिश करता है, लेकिन लिन भी कमज़ोर नहीं है। वो एक वास ले है और उसके सर पर दे मारती है एंड then वो यहाँ से जाने लगती है। लेकिन तभी लिन की मोम आ जाती है एंड ये बंदा उनके सामने इनोसेंट बनने का नाटक करता है। कहता है कि मैं तो सिर्फ़ उससे काम से रिलेटेड बात करने गया था, लेकिन देखो उसने मेरा क्या हाल कर दिया। उसकी बातों पर उसकी मोम विश्वास कर लेती है एंड उसे ही सुनाने लगती है। वो कहती है कि मोम ये मेरे साथ बदतमीजी कर रहा था, लेकिन उसकी मोम उस पर ट्रस्ट नहीं करती और इस वजह से लिन बहुत ही ज़्यादा हर्ट होती है कि उसकी मोम भी उसके ऊपर ट्रस्ट नहीं करती। वो कहती है कि आपकी इस घटिया बिहेवियर की वजह से डैड आपको छोड़ के गए होंगे और इस वजह से उसकी मोम उसे जोरदार थप्पड़ मारती है। रूम में आकर ये बहुत रोती है और साथ ही साथ में ये अपने ग्रैंड माँ को भी मिस करती है और तभी यहाँ पर इसकी मौसी की एंट्री होती है।
एंड वो कहती है कि बेटा तुम्हारी मोम तुमसे बहुत लव करती है, बस कभी कभी वो गुस्सा हो जाती है। तुम्हारे नाम पर उन्होंने स्विट्जरलैंड के बैंक में एक लॉकेट भी बनवा रखा है जिसमें तो बिलियंस के हिसाब से पैसे हैं, और अगर वो तुमसे प्यार नहीं करती तो वो तुम्हारे लिए इतना कुछ क्यों करती। इनकी बातें नेट सुन चुका था जो कि एक नंबर का ठरकी और लालची इंसान है। ऐसा सुनकर के मन में पैसों का लालच आ जाता है। दूसरी तरफ गांव में सेन नामी लड़की को देखते हैं और ये पाई की मोम के लिए डेली कोई ना कोई गिफ्ट लाया करती है। एक्चुअली में वो पाई को पसंद करती है और इसीलिए पाई की मोम को इम्प्रेस करने के चक्कर में उन पर बहुत सारा पैसा लुटाती है। एक तरफ हम नेट को देखते हैं जो कि स्विट्जरलैंड वाले लॉकर की की देख लेता है और अब उसका प्लान इस लॉकर की की को चुराने का था। इसने लिन की मोम को सिर्फ पैसों के लिए ही पटाया था। लिन ने यहाँ पर एक हिडन कैमरा इंस्टॉल किया था और इस वजह से उसी लॉकर के पासवर्ड का पता चल जाता है, तो वह आराम से इसे ओपन कर लेती है और वो यहाँ पर डेट के नाम से आए हुए लेटर्स को भी देख चुकी थी। इन लेटर्स को पढ़ते वक्त इसे इतना तो अंदाजा हो जाता है कि इसके डैड इसे बहुत प्यार करते थे और तभी याद करती है कि जब इसकी मोम डैड को घर से बाहर निकाल रही थी तब इसके डैड ने इसे घर से ले जाने के लिए कहा था, लेकिन मोम ने मना कर दिया था। उसे फाइनली लॉकर की की मिल जाती है। अपना सामान पैक कर वो वहाँ से जाने लगी थी। इसके बाद वो सीधा पॉप से मिलने जाती है, लेकिन यहाँ पर आकर ये हैरान हो जाती है कि उसकी पीठ पीछे उसकी बेस्टी और पॉप दोनों लोग उसे चीट कर रहे होते हैं। लाइफ में ऐसे दोस्त ना ही हो तो अच्छा है। यहाँ पर पॉप इसे पार्टी वाले किसिंग सीन की फोटो दिखाकर कहता है कि तुम मुझे उल्टा सीधा बोल भी नहीं सकती क्योंकि पहले खुद की हरकतें देखो। वो कहता है कि वैसे भी मेरा और तुम्हारा ब्रेकअप हो चुका है, मैं किसी के भी साथ रहूं तुमसे क्या मतलब। उस रात इन दोनों की फोटो एक्चुअली में केट ने क्लिक की होती है और उसी ने जानबूझकर पाई को गार्डन में भेजा होता है ताकि उन दोनों की इस तरह से किस हो सके। इस वक्त लिन को बहुत गुस्सा आ रहा होता है और वो किट की अच्छी खासी धुलाई करती है। एक तरफ गांव में जमीन को लेकर दो पार्टीज में झगड़ा हो रहा होता है। यहाँ पर दूसरी पार्टी लिन की थी।